सारे नूं सच्छीरी अकाल जी आयानू अज जड़ी नमी कहानी ताडे रूब्रू कर रही हैं ओहें चिट्टा हुया कान ते जड़ी कहानी यां इकवाल सिंग हमजापुर्दी लिखी हुई है बहुत ही वद्य कहानी है जित्थे कां रहन्दा सी उत्थे नजदीक ही एक किसान दा कार सी कां रोजाना किसान दे कार्दे बनेरे ते बैठके किन्नी किन्नी दीर कां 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 करदा रहन्दा सी पर किसान कानों कुझवे खाननों नहीं सी दिन्दा किसान कानों बुरा पला केंदा होया अपने बनेरितों उडा दिन्दा सी उसे किसान ने एक कबूत्तर पाले होया सी किसान कबूत्तर नों बेहद प्यार करदा सी कानों समझ नहीं ओन्दी सी के किसान उसना नफरत क्यों करदा है कबूतर दीता ओहो रज के सेवा करदा सी का कई दिन सोचदा रहा कई दिन सोचँन तो बाद उसनों ख्याल आया कि किसान उस दे काले रंग नों नफर्त करदा है गोरे चिटे रंग करके किसान कबूतर नों प्यार करदा है जे किद्रे मेरा रंग भी चिट्टा होवे, फिर किसान मैंनों भी प्यार करे, काने सोचिया, ते उसने भी गोरा चिट्टा होंदा फैसला कर लिया, गोरा होंड लेई हुनका, रोजाना नहरते जान लग प्या, नहरते जाके ओहो वार वार साबन लगा के नहांदा, चंगी तरह नहांद तो बाद ओहो पाउडर भी लोंदा सी, कानू इस तरह कर देनू कई दिन हो बेसन, ओहो रोजाना ना आतो के शीशा वेख दा सी, पर उस दे रंग दा पोरा वी फर्क नहीं प्यासी, कान कई दिन वेख दा रहा, उस दा काला रंग टस्तों मसना होया, हार के हो एक गोरे चिटे होंडा कोई होर टंग सोचन लग प्या, ओहो सोचदा सोचदा शहर चला गया, कानू पूरियो मेत सी के शहर विच्चों उसनू गोरे चिटे होंडा कोई ना कोई टंग लब जावेगा, शहर आके उसने एक नाई नू लोकां दे वाल रंग दे विख्या, कान दे खुशी दी कोई सीमा ना रही, मैं भी नाई तो खंब रंगवा के चिट्टा बन सकदा हां, काने सोच्या, ते ओ भी अपने खंब रंगवान ल पर नाई ना मन्या, कांप्रावा, मैं लोकां दे वाल चिट्टे काले करदा हां, चिट्टे नी, मैं तेरे खंब काले कर सकदा हां, चिट्टे नी कर सकदा, नाई ने कानू दस्या ते कान फिर मयूस हो गया पर हो एननी जल्दी हार मन वळा नहीं सी कान शहर विच गोरा चिटा होंदा कोई होर टंग लबन दुर्पया ओ शहर विच कई दिन कुम न रहा फिर इक दिन उस दी नजरिक चित्रकार ती पई चित्रकार कई रंग लएके चित्र बना रहा सी कान चित्रकार नू विए अपने खंब रंग देन लिया ख्या कांपरावा तेरी खंब में रंग लाके चित्टे कर देंगा पर रंग सुकंटे तेरे खंब आपस विच जुड जानगे फिर देन उड़ने विच मुश्किल होवेगी उन्जवी रंग बिचला रसायन तेरी चमडीनू खराव कर देवेगा चित्रकार ने कानू समझाया उसने कानू खंब नारंगा अन्दी सला दित्ती पर हुँ ना मन्या कान किसे ना किसे तरा कबूतर वर्गा चिट्टा दुद बनना चोंदा सी कान दे वार वार कहन ते चित्रकार ने कान दे खंबानू चिट्टा रंग कर दित्ता सिर्फ उस दी चुंज ते पैर काले रह गे सन चित्ता के उत्र बर्गा बन तो बाद कांदे निके निके खंब आपस विच जुड़ गए सन उसनू उडण विच मुश्किल हून लग पई सी हून कां कोड़ों लम्मी उडारी नहीं परी जान दी सी रंग विचले रसायन कारण कानू गर्मी विवदे रेलगन लग पई गोरा चित्ता बन के काने अपने ली मुसीवतां से हेड लेन्या सन फिर भी यहो बेहद खोश सी उसदे मन दी मुराद पूरी हो गई सी ते हो चाई चाई अपने मित्तर कबुत्तर नू मिलन तुरपया कानू पूरी हो मेच सी के हून किसान उसदी कबुत्तर वांग ही सेवा करेगा पर कानू वेह के किसान पहला नालों भी वदेरे गुसे विच आ गया कावा काणिया मैंनो पहला तेरी बोली ते चलाकी बरियां आत्ता ही पैडियां लग दियां सन हुन तेरी शकल भी पैड़ी लगण लग पईये किसान ने आख्या ते हो इट वट्टा लेके कानू मारन पज्या काने चकानी देके मसा जान बचाई हुन कानू समझ लग गई सी के गोरा चिट्टा बन के उसने एवे ही अपनी चमडी ते खंब खराब कर ले सन किसे दूसरे कोडू प्यार ते सतिकार रहें लई गोरे चिट्टे बन दी जरूरत नहीं सगों अपनी बोली विच मिठास को लण दी जरूरत है ते मंदियां आता दा त्याग करन दी जरूरत है काहुन अपने पिंडे ते लगे रंग नू लोहन दा टंग सोचन लग प्यासी मैं उमीद कर दें तो अनू एक कहानी वदिया लगेगी जेकर तो अनू कहानी वदिया ता तुसी शेर जरूर कर दे करो तनवाज जी सतशीरी एकाल जी आयानू आज दी जरी दमी कहानी है उँ है उठ दे गल टली तुसी बिली दे गल टली वाली कहानी सुनी हुए सारे ने बट अज जड़ी कहाणी है उठदे गाल टली वाली है ते कहाणी भादर सिंग गोसल जी द्वारा लिखी गई है बच्चेओ जंगल दा राजा शेर सब जंगली जीवानों बहुत नुकसान पहंचार है सी ओ अपनी लोड तों वद जीवानों मार मार के सुट दिन दा ता जंगल दे सारे जीवाने पंचैत करके फैसला किता कि हर रोज एक एक जंगली जीव शेर दा शिकार बन ली उसको जावेगा जिसनों खा के हो अपनी पुख मिटा सकेगा इस तरह हर रोज एक एक करके जंगली जीव शेर कोल जान दे अते शेर उसनों मार के अपनी पुख मिटा लेंदा कई दिन बाद एक खरगोश दिवारी आई ता हो जान बुझ के शेर कोल लेट गया शेर गुसे विच बैठा सी ता खरगोश नों देखके गुसे नाड बोल लिया ओए खरगोश दे बच्चे तू लेट क्यों आया है मैं बहुत देर तो इंतजार कर रहे हैं खरगोश ने अपनी सफाई विच कुछ कहना शुरू ही कीता सी के शेर फिर गर जिया हों तो मेरे वरगे दूजे शेर दा बहाना करके मैंनू खुब च सुटन दी कहानी कडेंगा मेरा बजुरुगता मूर्ख सी जिसने तेरे चत्र बजुरुगतियां गल्ला विचा के खुब च छाल मार देती सी मैं ता नमे जवाने दा आदुनिक शेर हाँ मूर्ख नहीं शेर दी गल सुनके खरगोश चुकना हो गया पर बहुत ही फूर्ती नाल गल बदल दें बोलिया जिनाब मैं भी तो नो ही गल कहन लग गया सी के तुसी मूर्ख नहीं हो तुसी ता बहुत ही समझदार अते स्यानी हो खरगोश दी गल सुनके शेर चौड़ा होके बैठ गया अते पुछिया तैनू की में पता है ता खरगोश फिर बुल लिया देखो ना मैं छोटा जया खरगोश तो आड़ी इक बुर्की जिहा तो आड़ी जाड हेट भी नहीं आमागा मैंनू खाके तो नुकी मिलेगा इसलिए मैं सोच दा हां के तो आड़ी कोई वड़ा जानवर लब के लिया हमा तांके तो आड़ा पूरा पेट पर जावी इसलिए तुसी मैंनू खान दी मूर्खता नहीं करूंगी शेर हवा शक गया अते बोल लिया हाँ हाँ तू ठीके तू जल्दी जा अते कोई वड़ा जानवर लेकिया मैं एथे ही तेरा इंतिजार करांगा इनना सुन दी देर सी के खरगोश दोड गया अते जंगल दे नार लग दे पिंड बिच एक ओठ नू जा मिलिया अते शेर तो जानवरां दे छुटकारे ले अपनी स्कीम समझाई उठ समझ गया अते उस दी स्कीम विच शामिल हो गया उन खरगोश ने एक वड़ी टली ले आके उठ दे गाल बन दिती अते आप उठ दे उपर बैठके जंगल विच शेरवल चल पया जदों तुर्ण समय उठ दे गाल टली वजदी ता रस्ते विच सारे जंगली जीव उसको ल इकठे हों लगे जंगली जीवानों बहार रहों दे आँ देख उठते बैठा खरगोश कह रहा सी आओ सारे जंग दा एलान हो चुका है सब जीव उना दे पिछे लग दुरे की छोटे की वड़े सब जंगली जीव सैना दी तरा उना दे पिछे पिछे जा रहे सन जंगली जीवान दे बच्चेया लेगी ता एक तमाशा ही बाण गया सी ओवी ताडियां मार दे पिछे दोड़ दे जान जयों जों टली वज़ दी जावे हर किसम दे जंगली जीव काफले विच शामिल हुन दे जान शेर कोल पॉंच के खरगोश बोलया देखो शेर अज राजा मैं हाँ यह उठ तेरा वड़ा शिकार है पर इस तों पहला ही सारे जीवाने शेर नूं केरे विच ले लिया हाथियां गैंडियां और दे दूजे वड़े जीवाने छोटे जीवान दी सुरुख्या चकर बना लिया शेर कबर आ गया पर दबी पूश हो उठवल वद्या ता एक हाथी ने ठुड मारके दूर सोट देता जदों उठया ता दूजे हाथी ने सुंडर नाल चुक के तर्टीते मारया एक जंगली गदे ने दुलकता मारके उस दे मूँ दे सारे दंद तोड के लवलुहान कर देता जंगली जीवान दे सब बच्चे जोर जोर दी ताड़िया मारन लगे जदों शेर ने टाल होके मौत दे मूँ नेड़े पहुंचया तांखर गोश उठतों हेठा उतरया अते शेर कोल जाके किहा आदुनिक शेर तूँ आज भी मूर्ख हैं तेरी मूर्ख ता कार्ण ही मेरी अते बाकी जीवान दी जित होई है याद रख ग्रीबां कमजोरां निमाने ते जुलम करन वाले सदा ही मूर्ख हुंदे हन देखदे देखदे शेर ने प्रान त्याग देते हुनखर गोश ने सब जीवांदा खास करके उठता तानवाद किता अते सब जीव अपने किलकारियां मार दे बच्चे नाल करानू चलेगे तानवाद जी सारे नूम सत शिरी अकाल अज जड़ी नवी कहानी तो अड़े रूबरू कर रहे हैं ओ पंच्दंतर दे विचों ले गई एक बाल कहानी जिस दा ना है तो खे बाद शिर ते मा उमीद कर रहे हैं तो अनवाद एक कहानी वदिया लगेगी एक शिर पिंजरे विच बांद सी जेड़ा वी रागीर उद्रों लंगदा उसनू ओहो बहुत फर्याद करदा अते पिंजरे दी कुंडी खोलन ली कहनदा उस दी फर्याद सुनके पंच्दंतर बाल उसने तर्स करदे पर किसे दी भी कुंडी खोलन दी हिम्मत ना पैंदी एक दिन बहुत ही सिद्धा आते श्रीफ आदमी जेड़ा के राजे दे महल विच नौकरी करदा सी ओद्रों लंगया शेर ने उसनों फर्याद कर दिया किहा किरपा करके पिंजरा खोल दियो मैं तो अड़ा एहसान कदे नीपुल लंगा उस आदमी ने शेर ते तर्स करके पिंजरा खोल दिता जीवे ही पिंजरा खुला तां शेर ने पिंजरे बिच्चों बहार आके किया हुण मैं तेन्नू खामागा वो आदमी बोल्या मैं अजही गल कदे नहीं सुनी कि उपकार करनवाले आदमी नू मार देना चाहिदा है शेर ने किया इतना कुदर्त दा नियम है पहला उपकार करनवाले आदमी नू ही दंडपो उतना पैंदा है आदमी बोल्या इस गल दा फैसला सी तिन गवाहां ते छाट दिन देहां जे ओना दीवी एहो राय होई ता तो मैंनू बेशक खाले शेर ने किया ठीक है तू मैंनू अपने तिन गवाहां कोल ले चल ओ आदमी सब तो पहला शेर नू एक टटीरी कोल ले गया अते उस नू पुछया कि किसे उपर उपकार करनवाले नू पला की सजा देनी चाहिदी है जा कोई इनाम देना चाहिदा है टेटीरी ने किया मैं तर किसाना दे खेतां दी रखी कर दी है पर किसान फिर भी मैंनू मारं दी कोशिश कर दी है इसलिए मेरा विचार है कि उपकार करनवाले आदमी दा कदे पलाने करना चाहिदा इस तो बाद हो आदमी शेर नू इक बहुड दे द्रफ्त कोड लागया अते कहा ए मेरा दुज़ा गवाह है बहुड नू भी ओही स्वाल पुच्छया गया बहुड बोलया पंच्तंतर बाल मेरी छाहेट बहँड दे हन पर मेरी पत्ते तोड लें दे हन अते दुद्ध भी कड लें दे हन इसलिए किसे नू भी उपकार करन वड़े आदमी दा पला नहीं करना चाहिए उसे बेले उत्थे बगया आड़ा आगया वह बहुड चलाक सी उसने कहा मेरी समझ विच ए नहीं आ रहा कि असल विच होया की है शेर इस रस्ते आ रहा सी अते है आदमी पिंजरे विच बंद सी जा आदमी इस रस्ते आ रहा सी अते शेर पिंजरे विच बंद सी शेर ने बगया आड़नों असल गल समझे ओनी चाही अते बोल लिया मैं इस पिंजरे बिच यों बंद सी कहनदा होया शेर मुड़ उस पिंजरे बिच वड़ गया ते चलाक बगया आड़ने तुरंत बारों पिंजरे दा दरवाजा बंद कर दिता अते उस आदमी वल वेख की बोल लिया किसे तो खेवाज दे कदे विश्वास न करो जाओ राज महल विच तो अड़ी उड़ीख हो रही होवेगी ओ आदमी जान बचाउन लिव गया अड़दा तानवाद करके राज महल वल चला गया मैं उमीद कर दियाँ तो अनुमें खाणी वद्या लगदीगी तानवाद इस चैनल ते तो अड़ा सब्दा हारदिक स्वागते सथशिरी अकाल जी आयानू मैं उमीद कर दियां कि जेडियां भी कहाणियां का वितावां अपलोड कीतियां जा रही हैं ने चैनल थे तो हमनों बहुत वधिया लग दिया हो निगी है ते अज जेडि नमी कहाणियां तो डे रूबरू कर रही हैं ओ है जिन्दगी दा तजर्बा एज जेडि कहाणियां क पुलवीर सिंग सूरी जी द्वारा लिखी गई है। जी दुपैर होन करके ओथे कोई सवारी भी नहीं सी। जिस करके हो पैदल ही अपने पिंडवाल तुर पे। थोड़ी देर ही होई सी कि उत्थों एक अधखड उमरदा आदमी कोड़े ते लंगर है सी। माता जी ने उसनों पुछया प्रावा केड़े पिंड जा रहा है। बीबी मैं चूजकवाल जा रहा हां। कोड़ सवार ने तुर्दे तुर्दे ही जवाब दिता। जोंदा रही वीरा मेरे एक छोटा जहा काम कर। ए मेरी गठड़ी लेंदा जा। अते तेरे रस्ते विच ही पिलोवाल कच्चा पिंड ओना है। उत्थे अड़े उत्ते ही इक चावाले दी दुकान है। तु गठड़ी उत्थे रख दें। अते उसनु कह दें के तेरी पुआ वीरोधी गठड़ी है। अते ओ मंगर तुरी आ रही है। माता जी ने उसनु असी सांद इन दियां किया। कोर्सवार ने होर आकड के बैठ दें किया। ना बीबी ना असी एहोजय काम नी कर दे। कोर्सवार अग्गे निकल गया। माता जी थोड़ा साल लेके उठे अते गठड़ी सिर्थे चुकके फिर हौली हौली तुर्पे। कोर्सवार जी थोड़ा अग्गे गया ता उसनु ख्याल आया के माता दी गठड़ी जे में लेवांदा तम वज्जम हो जानिया सन। हो सकद है गठड़ी विच कोई कीमती समान होगे। मैं उस चावाले नूं गठड़ी देंदी बजाये सिद्धा अपने नार ले जान्दा। उस बुड़ी जिनानी ने मैंनू कि थो लबना सी क्योंके मैं उसनु पिंड़दा नावी गल्त दस्या है। मैं ता चूचकवाल तों काफी अग्गे जाना है। ए सोच के उसने कोड़ा वापस मोड लिया। उसने वेख्या कि बजुर्ग माता सिर्ते गठड़ी चुकी तुरियार ही है। ओह माता जी कोल पॉंच के कोड़े तों उत्रया आते बड़ी निम्रता नाल कहन लगा। लिया माता एक गठड़ी मैंनू दे दे मैं रस्ते विच चावाले नू दिन्दा जावांगा। मैंनू इसनल की फर्क पेना है तुँ एमें गर्मी विच ठक जाएंगी। बजुर्ग माता ने भी दुनिया वेख्यी हुई सी। उननों कोर्स वार्दी निये तो परशक होया। अते कहन लगे नई प्रावा ओ वेला लंग गया। अते लंगया समा चैलियां कुछ चैलियां चार लीरा ही हान। जा तो अपना समा खोटा ना कर। बजुर्ग माता दिगाल सुन के कोड़ स्वार बड़ा शिर्मिंदा हुया। ओ फटा-फट पलाकी मार के कोड़े उत्ते बैठा अते कोड़े नों तेज दोड़ा के अखों उल्ले हो गया। इस कहानी तु सानो एक सिखहा मिलदी है कि सानो मन्दे विच चे कोई भी लाल च नहीं रखना ुख नद चाहिए। ओहो करम जीत सिंग अठवाला दी लिखी हुई है ते कहानी दना है बुलबुल अते अम्रूद एक बाल कहानी है जिटी के बहुत ही वदिया है ते मां उम्मीद कर दिया तो आनों ही वदिया लगेगी ते तो उसी बच्चे अनों ज़रूर सुनायो सदियां बीत गण्याने जदों दी गल में तो आनों सुना रहा है बुलबुल नू अन्ता दी पुख लगी होई सी ओहो खाना पाल दी पाल दी अम्रूद दे बूटे ते आ बैठी ते लगी कच्चे अम्रूद दानों ठूंगे मारन जिने अम्रूद उने खादे उस्तों की ते बद बरबाद करके हिठा सुट दे अम्रूद दे बूटे कोलों एह बरबादी सहारी ना गई ओने बुलबुल नू किहा बुलबुले ते तोते विच कोई फरक है ओह भी खांदा काटे ते बरबाद वद कर दाए ते तूं भी ओहो कुछ कर दिये बुलबुल खिजके तोते बोली तों किड़ा मूर खें मैनो तोते नार ला दिता ओह कित थे मैं कितते अम्रूद दे बुटे ने पुचिया ओह किस तरह मैं फालताँ पेट पर अली खाने ही हुए पर नाल तो हानू मिठ़्े मिठ़्े गीत विता शुनाओ दिया बुल-बुल बोली अम रूद दे बूटे ने कुछ सिर सोचया ते कहन लगा तेरी गालतां ठीके पर जे तू केवल पक्या फल ही खाएं ताहे तेरे लेई भी सोखाएं मैंनू भी दर्द कट तो कट होवेगा क्यों जो पक्ये फल ने ता चड़ नहीं होया बुल-बुल नुहे गल जाच गी ते वो खुशी-खुशी मान गी उस्तो बाद हो पक्ये फल ही खान लगी ते जदों ओह राज जान दी ते फिर एक भी ठूंगा फल ते ना मार दी अमरूद दे बुटे ने एक दिन स्वेरे स्वेरे हवा नाल चूमदे होये सारी गल कोल खड़ोते अनार दे बुटे नू दसी दोवे गल्ला कारहीर है सन के एन्ने नू एक मुंडाव थे आया ते डंडे नाल अमरूद चाड़न लगा उसने कर्चे अधपके अते पके किनने ही अमरूद चाड़ले फिर उन्ना विचों उसनों जेडे चंगे लगे चोकले ते बाकी दे उत्थे ही पहे रहां दिते ते अपना काम करके उत्थों चला गया उस मुंडे दे जानतों बाद अनार दा बूटा बड़े दुखी मन नल बोल्या अमरूद यार गलता तेरी ठीके पर आ बंदा पदा नी कदों ही गल समझेगा अनार दी एह गल कोल खड़े हो और बूट्यानों ते उन्ना उत्ते बैठे पंचियानों सोची पागी सारे नो इस सिख्या मिल दिये इस कहाणी तों के फाल खान ली हुन देने इस करके साननों पक्के फाली तोड़ने चाही देने ते उन्नेक फाल ही तोड़िये जिन्ना दी साननों जरूरत है ये नहीं है कि इसी उपर डंडे मारी जाईए पत्थर मारीए ते जिनना दिल कारदा चाड़ीए नहीं क्योंकि इदिनल बरबाद्धी हुन दी है जेड़े आज जासी कच्छे तोड़के सुट देंगे वो बेकार हो जानगे जे करसी उननों लगए रहन देंगे ओ एक दिनानों दो दिनानों पक जानगे ते असी भी जाके खा सकते हैं किसी होड़े भी काम मा सकते हैं मैं उमीद कर दियां तो अनूं एक कहानी वदिया लगएगी तनवाद जी इस चैनल ते तो अड़ा सब्दा हार्दिक स्वागत सत्षिरी अकाल जी आयां आज जेड़ी कहानी तो अड़े रूबरू कर रहे हैं ओ है सत्रंगी तितली अते किसान ते जेड़ी कहानी है दर्शन सिंग आश्ट जी द्वारा लिखी गई है ते बहुत ही वधिया कहानी है एक तितली सी सत्रंगा वाली ओहो कई दिना तों उदास सी ओहो जिस खेत विच रेंदी सी उस दा मालक किसान कई दिना तों खेत विच गेड़ा मार ने नहीं सी आया एही उस दी उदासी दा कारण सी किसान नुँ अपने खेत दे जीव जन्तों अनाल बहुत प्यार सी जदों ओह खेत वी चौंदा सारे पंची चैचहौन लग दे तितली वी इनना विचों इक सी तितली किसान दे अगे पिछे मड रौंदी हुई गलां कर दी, नाच कर दी, किसान खुश हुन्दा रेधा इक दिन तितली किसे बूटे दी टैनी ते बैठी दूर पिंडवलों खेत नुँ अन्दे रावलता करही सी इनने नुक कावी ओदे नेडे रुख दी टैनी ते आ बैठेया तितली ने उस कानों पहली वारी तक क्या सी ओ किद्रों दूरों उड की आया लगदा सी तितली ने उसनों पुछ या वीरा, मेरा किसान ता नी वेख्या किद्रे कई दिना तो खेत नी आया काने किहा, तेरा किसान तैनों कुझ नी पता अज कल किसान न वरे कां बोल्या थोड़ा बहुत बार भी निकले कर तैनू पता लगगे ते दुनिया वीच की हो रहाई चाल छाड़ ते आननाल सुन तितली सा रोक के कां वाल तक्कन लग पे कां अपनी चुन्च टैनी नाल साफ कर दो है बोल्या आजकल किसान बहुत वड़ी गिन्ती विच बार्डर ते इकठे हुए पेने बार्डर एक ही बला हुई तितली सवाल ते सवाल का रही सी कां कहन लगगा जेडी सीमा जा हद हुँदी ये ना मनुखोंनों बार्डर भी कह दिन्दै जिते बार्डर हुँदै उसनों बिना आगया कोई पार नी कर सकदा मतलब अगे नी जा सकदा ओथे सुरख्या वाले बंदे ने पर सानों तां बार्डर भूडर कुछ नहीं कहन दे असी ता जिदर मर्जी उड़की जा सकदे हाँ पर छड चल दस अगे की होया विरे तितली छेती छेती अपने किसान बारे जानन ले उच्छुख से कां कहन लगा किसाना नाल तक का हो रहाए किसान इस मुल्क दे वड़े राजे नू मिलना चौन दे ने जिसने उनना खिलाफ कानून बना दिते ने लोग ए कह रहे ने कि राजे बलों बनाई कानून उनना दे हक विच नहीं हन तेना नू वापस ले आ जाबी और आजे नू क्यों नहीं मिल सकते तितिली ने पुछिया कां बोल्या दस्यता है उथे इसी पाज्या ने उनना नू बाडरते ड़क्या हुया जियो अग्गे जान दे कोशिश कर दे ने ता उना उपर पानी ने बुछाडा सुटिया जा रही ने अखा विच्चों हंजूले उन्वाले बंब सुटे जा रही ने उना ते लाठिया चलाईया जा रही ने उना दे ट्रेक्टरे ट्रालियान अगे जानतो रोकनली सडकां ते वड़े वड़े किल गड़े जा रहे ने हाई मैं मर जाँ तितली दसा सुक गया फिर मेरा किसान भी ज़रूर उथी होएगा मैं उथी जावाँगी उस दिये गल सुनके हुँ हस्पयते बोलया क्या पिदी क्या पिदी का शोरवा पता है बाडर किनी दूरे तैनू उथे जान ली पांच दिन ते पांच राता लगनियाने राच ही मर जाएंगी मैंनू मरना मंजूरे पर मैं अपने किसान कोल जरूर जामागी तितली ने पकी तार ले खेट दे बाकी पंचियाने उनू समझाया पर वो टस तो मस न होई ओहरा विच पंचियानू पूछ दी पूछ दी बाडरवल जार ही सी ठाक जान दी तां सुस्ता लेंदी रात पैंदी तस्वे सार फिर उडान पर लेंदी इक थां उसने इकठ वेख्या हैं एन्ने लोग का दाई कठ विचकार अगदा लांभू भी लगा होयाई जाप दाई कोई वड़ा बंदा मर गयाई तितली ने सोचिया उसने एक तोते नूँ पुच्छया ताहों बोलिया ए सच मुझ कोई आदमी नी मरेया इता लोक राजे दा पुतला सार रहने जेडा उना दी मंगरी मन रहा एह उसे दाई पिट से अप आए फेर ता ठीक है कहके तितली रवाना होगी तितली फेर उड़न लग पे पांच दिन ते पांच रातां बाद थकावड़ दी पन नी हुई ओ बाडर दे नेड़े जा कुझ जी उसने दूरों वड़ा इकाठ वेख्या ताओदे मुहों निकलिया हैं एन्यों किसान तितली किसाना दे इकाठो पर मंडरौन दी हुई अपने किसान लबन लगी आखिर उसने एक था आपने किसान नूँ पजान लेया वो एक था बेठा हो य開始 शी सतरंगी तितली किसान अखां गे मनराण लगी किसान नू यकीन आया उसदेयां अखां अडियां रहा गजा हैं सतरंगी ती ये तुँ एथे किमें आईए ये इन्नी दुरों तितली बोली میरे मालक तेरे भी ना खेत दी रोनक उजड रही है मैं तेनु लेन आई हैं मैं तेरे भी नवापस नहीं जावाँगी उजदा प्यार वेखके किसान या अखा पाराण्या बोल्या मेरी ननी तितली ये तो अपने खेत वापस चले जा तेनु यकीन दिवाँदा हां कि मैं हुन खाली हाथ नहीं आवाँगा तितली बोली मेरे मालक मैं भी हुने थो नहीं जावाँगी ए मेरा अटाल फैसलाए चांचक तितली ने विख्या दूरों कुझ पंची उड़े आ रहे सन उसने उपंची पछान ले एक किसान दे खेत वाले पंची सन किसान नु जाप्या जिमें उस विच दुग्णे ताकत आ गई होगी ओह कदम खड़ा हो गया चंडा हाथ विच चुके उच्चा बोल्या तितली चंडे विच लगी सोटी दे सिरेते जा बैठी तर तक सारे पंचीयान विच सब कुझ पता लगी चुका सी चांड चकत इतली दी अवाज करना विच पई जित्ते बिना नहीं जा मांगे बाकी पंचेयान दी अवाज आई असी तो अडे नाल हां किसान दे चेरे उपर मुस्कान सी इस कहानी तो सानु ए सिख्या मिल दी है कि जित्तों सी कुछ भी खा रहे हैं कोई अनपाणी है जाओ दी कोई चीज वात रहे हैं तसनो उधनल जडे वफादारी है ते प्यार है ओ जरूर ने बोना चाहिदे तन बाज जी इस चैनल ते तो अड़ा सब्द हार्दिक स्वागत सत्शिरी अकाल जी आयान अजसी एक होर कहानी इन तो अड़े रूब्रू कर रहे है जेडी के दर्शिन सिंग आश्ट जी दोरा लिखी गई है ते कहानी दा टाइटल है जड पोलू एक पेंडरे स्कूल विच पड़दा सी होई साल दूजी जमात विच होया सी इक दिन उसने अद्धी छुटी वेले अपने खाने वाला डबा खुल लिया उसदेक खाने विच उसदी मम्मी ने कुझ जमना विपा दित्यां सान रूटी खान तो बाद पोलू ने जमना नो मुठी विच चुक्या फिरू बाहर मैदान विच टैलन लित उर्पया उसदा दोस्त मने वी उसदे नाल सी उसने मने नो वी तिन चार जमना दितियां दो माने जमना खा ले यां पर आखरी जमन दी गिटक पोलू दे मूँ विच इदरोदर गेड़े दे रही सी जमन दी गिटक दा साख उटन लगया ओ मन ही मन पोलू नो बोली हों ता बार कड़ के सुट दे के मैंनो भी खाएंगा पोलू ने स्कूल दे मैदान दी कंद कोल मूहों गिटक कड़ के सुट दिती फिर उसने पैर नाल उस उपर मिटी पाके थोड़ी जी दब भी दिती कुझ ही दिना बाद उथे गिटक विच्चों एक बुटा उग गाया एक दिन स्कूल दे माली ने मैदान विच पानी छड़िया जमन दे बुटे नू भी पानी मिल गया उदे चेरे ते रोण का गई जमन दा बुटा होली होली वड़ा होन लगया उस दे पत्ते पुंगरने शुरू होगे यो लगदा सी जी में उस दे खांबो गाय होन ओधा दिल करदा के असमान विच उड़दे पंचियां वांग ओवी अपने खंबा नाग उड़न लगबवे पंदरावी दिन बाद ओधा तना होर वड़ा हो गया पत्ते अते कुरूंबला होर वदे रे पुंगरन्या एक दिन उसने असमान विच पंचियां दी डार देखी उन्हें जोड लगाया तांजो तरती विचों अपने अपनों छुड़वा के ओना पंचियां विच जार ले अते खूब उड़ारियां लावे पर उसनों तां किसे ने तरती विच कुट के जखड़या होय सी तुम कौन है जिसने मैंनूं जखड़या होया है मैंनूं छड़दे मैं असमान विच पंचियां नाल उड़ारियां लाणियाने मैं तेरी जड़हा नन्य मुन्य, मैं ही द तैनों जिन्दा रखन लिता अर्ती विच्छों पानी लेके तैनों दिन्दी हा, जे तुन ता अर्ती नालम टुट गया, ते जा मैं तैनों छाट दिता, ता तुम पला छेना विच्छ सुक जाएंगा, मर जाएंगा हैं, जामन्दा बुटा एकदम डर गया, ठीक है, फिर मैंने बन्दा पंची, एमें ओडूड के था कदे रेंदेने, मैं था इत्थी ठीक है स्कूल विच छुटियां हो गया, एक दिन बदलवाई होई, ठंडी हवा रूमकन लगी, जामन्दे बुटे नों बड़ा अनन्दा आया, मी प्या, ओहो बहुत खुश होया, बोल्या, सा आ गया स्कूल दी चार दिवारी इक थांतों थोड़ी जही टुटी होई सी, मंगल उस दे नेड़ें दी अपनिया बख्रियां लेके खेतावल लंगदा होंदा सी एक दिन चुटियां विच उस दी बख्री चाल मार के चार दिवारी रही, स्कूल दे मैदान विचा वड़ी, थे का आचर न लगी जामन्दे बुटे ने बख्री नों पहली वार देख्या सी, ओह का आचर दी चर दी उस वल ही वद्दी आ रही सी हैं इतक का आचर दी आ रही है, इता लगदा मैनू भी खा जाएगी जामन्दे बुटे नी चिंता वदन लग पई, ओधन तक बख्री चर दी चर दी बुटे कुल आ गई ओह उस दे कोमल पत्यानों मुह मारन ही लगई सी के बुटा सुंगड़दा होया बोलेया, मैनू ना खा, मैं ता आजे बहुत छोटा हां बकरी बड़े हंकार विच बोली, क्यों ना खामा, तो आडे बरगे बुट्यान दे कोमल कोमल पत्य ते तरने ता मैनू स्वाधी लग देने जामन्दे बुटे नी तरला लेया, के जदों हो वड़ा हो गया, ता उसनों अपने मिठे फाल खान ली दिया करेगा एह सुनके बकरी हस्पई ते बोली, क्या पिदी, क्या पिदी का शोरवा किया ख्याए, जामन्दे बुटे ने हैरानी नाल पुछिया कोजी नहीं, तेरे गल समझावन वाड़ी नहीं एहाख के उने जामन्दे बुटे दी ती सिनु मुँविच पाया, ता उस दी चीक निकल गई बकरी उसते हरे कचूर पते ते कुनू बुड़ा खा गई उता चौन्दी सी के उसनू जडों ही पुटके खा जावे, पर उस दी जड डूंगी लग चुकी सी जड ने अपने अपनू जमीन नालचंगी तरा जकड़या होया सी इसली बकरी जामन्दे बुटे दा तना बहर ना खिच सकी उनो थे जामन्दे बुटे दा केवल थोड़ा जय तना ही बहर देश रहा सी अते ओवी मदो ओल्या होया जखे मी हालत विच जड नो बहुत दुख होया के बकरी उस दे वद रहे फुल बुटे नो खा गई सी पामे मनुख दी गलती कार्णत अपती विचों पानी दा पदर बहुत हेठा जा रहा सी पर जमन्दे बुटे दी जड भी हिमत नहीं सिहा रही उतरती हेठली थोड़ी बहुती नमी विचों ही पानी दी बौंद बौंद इकठी करके अपने तने नो जोदा रख रही सी एक दिन मी दियां कुछ बुंदा डिगियां जमन्दे रुंड मुरुंड तने विच जी में सा आ गया होई उस विच हिल जुल होन लगी एक दो दिना बाद उस तने विचों निक्यां निक्यां कुरुंबला फुट पैयां एक कुरुंबला उस दियां अखा संग उसने अंगडाई लई जमन्दा तना फिर राजी होन लग प्या जड़ खुशी सी एक दिन उसने तने नो कहन दियां सुनेया मा मैं ता जवान दी आस ही छाड़ दिती सी पर हुन मेरी पत्ते ते लग रहां फिर पुंगर नगियां मैं हारांगा नहीं जे किसे बुटे दियां जड़ांता अर्थी विचे डूंगियां लगियां हुन ता हुन जरूर एक ना एक दिन विर्ख बनदा है हां मा मैं तेरी बदोलत एक दिन जरूर रुख बनागा एहां के जमन दा बुटा फिर चूमन लग प्या इस कहानी तुसान नहीं सिख्छा मिल दिया कि जे कर कोई भी चाहे बुटे उधियां जड़ां जमीन दे विचे ने ता उन्हों कोई नुकसान नी हुन दा जे कर मनुख है ओ भी अपने जड़ांदे ना जुड़े है ता भी और बहुत कुछ संबाल के रख सकते अपने सब्याचार मूं अपने जड़ियें पुराने साड़े रिती रिवाजने हर एक चीद उसी संबाल के रख सकते तन वज्चे सारे नुँ सत शिरी अकाल जी आयन आजदी जड़ी कहानी है एकवाल सिंग हमजापुर्दी लिखी होई है ते कहानी दा ना है शरार्ती चुः बच्यो जंगल वी चिक हाथी रेंदा सी जित्थे हाथी रेंदा सी ओथे इक चुहा वी रेंदा सी चुहा बहुत शिरार्ती सी चुहा निका वड़ा नहीं बेखधा सी ओ जंगल दे सारे दूसरे जानवरा नाल शिरार्तां करदा रेंदा सी चूहा हाथी दा भी लिहाज नी करदा सी ओ हाथी नाल भी शिरार्तां करदा रहन्दा चूहा सुते पई हाथी दे उपर चड़के नचन लग पेंदा ते हाथी दी नींद खराब हो जान्दी हाथी चूहे नो वार वार समझाओंदा हाथी उसनों शिरारतां तो बाज आ जान ली आखदा पर चूहा बहुत टीट सी चूहा हाथी दी एक न सुन्दा चूहे दी समन मानी दा कारण चूहे दी जंगल दे राजे शेर नाल दोस्ती होना सी एक वार जदों जंगल दा राजा शेर शिकारियां दे जाल विच फस गया सी ओधों चूहे ने अपना धन्दिया नल जाल कटके शेर नूं शिकारियां दे चूंगल विचों मुक्त करवा दिता सी ओदों शेर चुहे दी स्यानपते बेहद खुश होया सी जिस कारण दोमा विच दोस्ती हो गई चुहे प्रा जंगल विच जे तैनू कोई तांग करे ता मैंनो याद करला मी इस जंगल विच कोई तेरा वालवी विंगा नी कर सकदा जंगल दे राजे शेर ने चुहे नू थापी दिन्दे होया ख्या सी शेर दे थापडे नाल चुहा अपने आपनू जंगल दा राजा ही समझन लग प्या सी चुहे दा उल्टा चोर कोतवालनू ढांटे वाला हिसाब बन गया सी वो जंगल दे सारे जानवरान तंग करदा सी, चुहे नो जेड़ा भी जानवर को जाखदा, उसनों ही ओहो जंगल दे राजे शेर कोड़ों सजा दिवान दा, ड्रावा दिन्दा चुहा शरारती ही नहीं, बलिक चलाक भी बहुत सी, बिल्ली नूँ हो पुलके भी नहीं छेड़ दा सी, बिल्ली नूँ वेखनसार हो खोडविच वड़ जनदा चुहे नूँ पता सी, के बिल्ली उस्तों भी फुर्तीली है, ते बिल्ली ने चप्टा मार के उसनों दबोच लेना है उन्ज भी यहो बिल्ली दिशकैत, शेर कोड़ नहीं ला सकदा सी, क्योंके बिल्ली शेर दी मसी सी चलागते श्रारती चुहा सब तों वद हाथी नु तंग करदा सी चुहा चंगीत्रा जानदा सी, के पारा स्रीर होन करके हाथी सब जानवरां तों कट फुर्तीला है इसलिए हाथी उस्ता कुझ ने विगार सकदा चुहा सुते पे हाथी दी पेठते चड़ की नचदा टपदा, फिर हो पाज की द्रक्तोते चड़ जन्दा हाथी नु चुहे ते बहुत गुसा ओंदा, पर हो चुहे दा कुझ ने विगार सकदा सी हाथी तांगा के कोई अजही तर्तीव सोचन लगा, जिस नाल चुहा उसनों ही नहीं, हो जानवरा नों भी तंग करना चड़ देवे हाथी कई दिन सोचदा रहा, कई दिन सोचन तो बाद हाथी ने चुहे नु सब कसे खौन दी युब्त बना ले होन हाथी बिली दा इंतिजार करन लगा, बिली कदे कदा हि एदर गेडा मार दी सी कई दिना बाध जिदो बिली आई, बिली नु वेख के चुहा पाजके खुड विच वर गया चुहे नु खुड विच वर देयां वेख के हाथी दी खुशी दी कोई सीँना रही चुहे नू नसीत देनली उस दी बनाई स्कीम ने हुन रंग विखोना सी हाथी पाजिके अपनी सुन्ड छपड विचों पानी नाल पर ले आया हाथी ने चुहे दी खुड पानी नाल पर ने शुरू कर दिती हुन चुहा मुसीबत विच फस गया हाथी बहुत समयदार सी हाथी पामें चुहे तो बहुत दुखी सी फिर भी उचुहे नू मारना नहीं सी चौन्दा हाथी सिर्फ चुहे नू सिद्धे राप आना चौन्दा सी इस करके जदों चुहा खड बिच्चों बाहर निकलिया हाथी ने फटा फट अपना कन अगे कर देता चुहा छाल मारके हाथी दे कन विच वड़ गया चुहा बिली तो बाच गया सी चुहे दी मसा जान विच जान आई चुहे ने कना नू हथ लाया उसने अगेतों किसे वी जानवर नू तंग ना करंदा फैसला कर लिया मैं उमीद कर दिया तो आनू एक खानी वदिया लगेगी तनवाद जी सारे नू सत शुरी अकाल जी आया नू आजदी जड़ी कहानी है एह आजदे समेदी नाजुकता नू ते आन्देवच रख दे हुए बहुत ही टुकमी है क्योंके जड़े बच्चे ने वड़े ने कुडिया मुंडे सारे ही नशे दी जकर दी विचाय हुए ने ते जड़ी कहानी है ओदे नाली सबंदत है ते मैं उमीद कर दी आ मेरे कहानी सुनाओन दे नाल शैद इक दो कार ने जड़े बच जान ते वो दूसरे है नू जड़ी सिख्चे जरूर देने गे ता जो अपना जड़ा रंगला पंजाब है वो पहला वरगा रंगला हो जा कदें क्योंकि उतने जडियां नस्यादियां नदियांने द्रया ने ओवय रहें DRD कहानी जिबामा जी लिक्षि होई चलियां ऑबोर कि धे ampt आए बड़े चिंता तुरहो के आखन लगे मैडम साड़ा सारा पंजाव नश्या विच गर्क हुंदा जा रहे है तुसें कुछ सोचो कुछ करो मैं उन्ना नू आख्या जदुन तक साड़े लेडर ते पुलिस इसनू कमाई दा वड़ा तंदा बनाई रखन गे ओधन तक इसा इलाज अख है हुन क्योंके लोग जिन्दगी लई अते जरूरी दो चीजां रब अते मौत नू पुल गए हैं इसलिए किसे भी गालदे कोई अर्थ नी रह गए इस बारे सोच जीता में बहुत है इकवारी में नवे शेर कोल टहां कलेरा पिंड़ दे बड़े बड़े हस्ताल विच गई जित्थे नशा चुडाओ गेंदर है उत्थे अमीरा ले 500 पे रोजाना ते कमरा विचे खाना दवान्या ते इलाज दूसरा आम लोग का ले 100 पे रोजाना ते कमरा है तीसरा ग्रीव लोग का ले मुफ्तवार्ड जित्थे डाक्टिर सहता दवान्या ते रोटी सब मुफ् योग ते वर्जिश भी करवाई जान दी है अथन स्वेईर गुर्द्वारे भी लेके जान देने ते मनों विग्यानी भी समझान देने मैं बेंती किती बाबा जी जमीन असी दे दे आंगे साड़े पिंड़ भी नशा छुड़ाओ के इंदर खोल देवो वह अखन लगे बीबी ए वड़ा काम है जीड़ा भी तो आड़े पिंड़दा बंदा तो आड़ा ना लेके आएगा असी पूरी मदद कराँगे सानु चाहिदा है के सरकार ते दवा पाके जहे नशा छुड़ाओ के इंदर खुलवाए जान नशे दे कारन समझ के ओह हल किते जान आला द्वाला ते कार दे नशा इनु चिड़कन दी था उसनो एक रोगी समझ के उसनी सहयता किती जावे सुबे अंदर नशे दे दाखले उत्ते चौक सी वदाई जावे ते सारे लोग इस पक्खों चेतन हों खास कर नौजवान पीड़ी ओनानो मनुखी जिंदगी दी एहमेत समझाई जावे फेर ही कुछ हो सकद है मेरी कोड आई नौजवान मैंनू अखन लगे तुसी कुस निहा सानो लिख के दे देओ जेड़ा आसी पिंड़ पिंड़ पहुंचा देए इस तरह वखरे वड़े लोकां तो मिले सुने हे शायद दोशी करते तरतियां दी पापी आत्मानों हलून सकन ते नौजवानानों कोई सेध दे सकन नश्यांदी गृष्टच आए उनना लड़कियांनों मैं सुने हा देना चौन दी हा जोन जोग्यो नश्यांदी खात्तर क्यों मडियां दे रा पै गए हो कुदर्त दियां किडियां वड़ियां वड़ियां शक्तियां तरती सूर्ज हवा पाणी तो आनू ज्यांदी रखणडी आरे लग्यां हुँझाने देनू नश्यांच गाल के उनना दा कर्जा कदों उतारूंगे शिरादा दे दिना विच पितर अपने अपने करानों मुड़ देने अपने वारसा अते कुल दे दीवयानू दिखणडे तो आनू नशे विच तुत देहके उह किड़े उदास मुड़ दे होंगे सा सा नाल सुख मनों दे माप्यां दे बैठेयां जदों पुतर दुर जान ता अउहूना मरयंच तेना 수र्य रय जन देने पैना दीतां ताकत ही प्राहूंदेने जदो मेरा प्राह मर्या सी ता मैं रोरो के हाका मारियां सी के मैंनू मरी पैनू आजुद पैरा वे पुल गे जे चेते वालिया क्योंके प्रादे कफन ले ओन तो मंगरों ही पैन दी अर्थी उठती है ओना मशोरानू कौन गालाओ, कौन अत्रू पुझू जिना दे प्याओ नशे ने खाले नशे छड़ना ओखा काम नहीं, अनेका नशा छुडाओ के इंदर तो आड़ी मदद कर सकदेने ओथे जाना, शेरम दी गल नहीं, स्यानप दी गल है खुश किसमत ने, ओ मापे, जिना दे पुत्त नशे नशें दी, प्यानकता तो बचे होई ने मैं उमीद कर दें तो आनूई कहाणी वदिया लगेगी जी कहाणी वदिया लगेगी तो शेर भी कर देओ ता जो चेडे करां दे, चिराग, बल रहेने, ओ बल दे रहन लेते, तुसी शेर करो, जे कोई तो आनूँ लगदा भी एस कुराहे ते पैगया था उन्हों प्यार नल कर देवाल मोडन दी जड़ी कोशिश है हो जरूर करो, ना उमीद कर दिया के एक पैंड़ जड़ा सुनी है, तुसी ज़रूर पहुंचाओंगे, तन वात सारे नूँ सत शिरी अकाल, जी आयानू, आज जड़ी नमी कहानी पाड़े लेके आया, ओ है बगयार अत्ती मोडरन लेला, तुसी सारे ने बगयार ते लेलेरी जड़ी कहानी सुनी हुई है, ओ हो पुरानी कहानी सी, ते हुने है नमी कहानी जीदे जड़ा लेला हो मोडरन नमेजवानेदा हो गया। ते जड़ी कहानी है भादर सिंग गोसल जीन दी लिखी हुई है। बच्चे व एक वारिक लेला नदी चुं पानी पीर है सी। अते उस समेक बगया आडवी उसे नदी ते पानी पीर है सी। नर्म नर्म अते कूले कूले लेले नू देख बगे आड़ दे मुँँ विच पानी आ गया अते ओ कोई न कोई बहान ना करके लेले नू अपना शिकार बनावना चौन्दा सी पर चुस्त चलाक ते पड़य लिख्या मौडरन लेला दुश्मंडियां चालां तों अंजान नहीं सी अते ओ बड़ी हुश्यारी तों कम लेंड लगया अपनी पहली चाल चाल दे हुए बगे आड़ने लेले नू रोब नाल किया ओए लेले तेनू पता नहीं मैं पानी पी रहा हां ते तू इस पानी नू गंदला कर रहे हैं बंद कर रहे खेल नहीं ता मैं तेनू मार दियांगा पानी पामे बगे आड़तों लेले वाल जा रहा सी पर लेले ने बड़ी चुस्ती वर्ती आते किया जिनाब फिकर ना करो मैं इसनों हुने साफ कर दिन दहां अते तुसी ता केवल साफ ते ठंडा पानी ही पीना लेलट पूसिय मारदा उस दे दूजे पास से जिद्रों पानी आरह सी चला गया अते बड़े फुर्ती नाल पानी विच मिटी कोल के अते अपने हाथ पैरतों के दोड़ गया बग्याड अपना मूँ संवारदा ही रह गया दूजे दिन फिर दूवे अपने प्यास बुज़ा अणली उसे थांते इकठे ही पानी पीन लगगे ता शिकारी दा मन होर भी ललचा आ गया ओ फिर गुसे विच आके बोल लिया ओए लेले कल दूपानी साफ करके तुरंत दोड़ गया मैं ता तैनों एक होर गाल पुछने सी लेले ने फिर मौका संबाल लिया अथे तुरंत जबाब दिता जिनाव तो अड़े सवाल लई ही ता आज मैं फिर हाज रहा आज पुछलो बोजो पुछना चांदे सी मैंने ता एमें दोड़न पर जन्दी आदत है मन ही मन विच बगे आड़ बड़ा खुश होया अथे सोचन लगया के कल दा बच्या शिकार अज काबू विच आजावेगा उसने फिर लेले नो ड्राउंदे होई कहा इकवार तेरी बजुर्गाने मेरी बजुर्गानों बड़ियां गंदियां गाड़ां कड़ियां सान आज मैं तेरी तूं बदला लवांगा अथे तेनों मार की खाजा मांगा लेला कुझ कबर आया पर तुरंत उस दी विद्या काम आई आते ओं कहन लगगा महराज इतना बड़ी बुरी गल है पला बिना मतलब किसे नों गाड़ां कड़न दा की काम नाले बजुर्गतां से आने हुन दे सान हां मेरा एक बुजुर्ग अजेवी जिन्दा है मैं आज उसनों पुछके तो आनों काल दसांगा कि तो आड़े बुजुर्ग आनों गाड़ां कड़न दा की कारण से इना कहन दे होई लेला फेट पूसिया मारदा दोड़ गया अते बगे आड़ अपने शिकार वारे सोच ही रिहासी के लेला उसनों दूर बाय बाय करदा नजराया लेले दियां खरियां खरियां अते मिठास पर यां तोम तां सुनके बगे आड़ ते इना दा काफी असर होया अते हो सची ही नदी विच मूँ तोंड़ी वड़ गया जो ही उसने मूँ तोंड़ा शुरू किता तां लेला उत्थो नौँ दो ग्यारा हो गया अते अपनी विद्या आते स्यानपते खुश हो लगया अधर बगे आड़ जदों मूँ तो के नदीचों बाहर निकलिया तां लेले नौँ उत्थे ना देखके सच विची पश्ताउन लगया अते उसना ललचाया मूँ तो तेदा तो ता रह गया इस कहानी तो सान्नों ये सिख्या मिल दिया के सान्नों हमेशा कोई भी मुसीबत है साड़े समने ओधा स्यानपते नाल मुकावला करना चाहिए तानवार जी आरेनू सब छिरी एकाल जी आयानू आज जेड़ी कहानी तो अड़े रूबरू कर रही है जस वीर्टा अंडदोरा लिखी गई है ते कहानी दा टाइटल है पिंजरा दो तिन दिना तों बेहद गर्मी पैर ही सी ओ टीवी मूरे बैठा खबरा सुन रहा सी अचानक बहुत तेज हनेरी चलन दी अवाज दे नाल ही बुहे बारियां तार-तार खड़कन लगे काली बोली हनेरी दे नाल आसमान ते कटा टोप छागी शा काले बदलाने दिने ही रात पाद की सी फिर शेट दी टीन दी च्छत दे जोर जोर दी कणिया डिगन दी अवाज आई वेखदे ही वेखदे मोलेता अर्मी पैन लग प्या उसनों अंदर हुमस महसूस हुई टीवी बंद करके हो जाली वाला दर्वाजा खोल के बाहर बाल का निदी च्छत दे हेट पई मंजी ते बैठ गया बाहर दा नजारा ही होर सी मीदी ठंडी हवादे छराटिया ने पिछले दिना दी गर्मी नू दूर पजा दिता सी बदल पूरे जोर दी गड करहा सी बिजली वार वार बदला विच दी चमक दी ते नाल दी जोरदार गड गरह ठुंदी मीदी ठंडीयां सुहारां उसुपर पैरेयां सन उहो चपलां लाके मंजीते लतलम काके बैठ गया फर्ष्टे तेज वगदे पानी विच उहो नंगे पैरा नाल छप छप करन लगा अकै अनांद दी अवस्था विच उहो गडूंद कुदर्त दे बलहारे जा रहा सी अजे पंदरां कु मिंट ही होय सन के पतनी दी तेज अवाज नाल तरवप्या पक्खा चालदा ही छाड़ा है हजार वार कह कह के ठक गई पर तो आड़े दे कोई असर नहीं हुंदा पकावी रखिया में ता सारे टबर दी ओपरी पीती टाकांते हाथ तरी उस्थे सिरहाने खड़ी सी नाले मीच पी जीन जाने हो नाले मंजी पी जीन जान दी है तो अनुदो कोई पते नहीं लगदा पता नहीं हार वेले की दे ख्यालां चुग आचे रहने हो अजहे मौक्यांते हो कुझ नहीं बोलदा किसे मुजरम भांग चुप चाप कटेरे विच खड़ा रेंदा है उसनों इंज जाप्या जिमें किसे ने भैशत विचुन तक कादे के तर्ती ते पटका मार्य होवे मी उमेजी में पै रहा सी, बदल उमेजी में गड़ कर रहा सी, बीजली उमेजी में चम कर ही सी, पर हूं उसनों कुझ भी चंगा नहीं लग रहा सी कुद्रत दा हो सारा तिलिसम जो कुझ समा पहला उसनों शरशार कर रहा सी, एकदम किदरे छाई माई हो गया सी उसनों इंज जाप्या जी में दो दिन पहला वाली तुप अते लो उस दा पिंडा लू रही होगे मैं उमीद कर दियां तो आनू एक कहाणी वदिया लगेगी तैनवाद जी सारे नू सत्शुरी अकाल जी आया नू आज जड़ी नमी कहाणी तो डिरूबरू कर रही हैं ओ मुन्शी प्रेमचंद जी दोरा लिखी गई है ति कहाणी दा ना है शेर दा शिकार एक परसिद शिकारी ने एक शेर दे शिकार दा हाल लिख्या आज जड़ी उस दी कहाणी उस दे शब्दा विच्छी सुनाँ दे हां कई साल पहला एक दिन मैं नैरोबी दी एक चौड़ी गलीचों लंग रहा सी ते किशीर नी उत्ते मेरी नजर पई जो अपने दो बच्चयां समेथ चाड़ियां वल जा रही सी शायद अपने शिकार दी तलाश विच इस वस्तिच आवड़ी होगे इदेख दे ही मैं फुर्ती नाल करपुजया अथे अपनी बंदूक लेके फिर उसे थावल तुर्पया रात चानने सी मैं बड़ी असानी नाल शेरनी नू मार दित्ता अथे दोवां बच्चयां नू फड़ लिया इनना बच्चयां दी उमर कोई जादा ने सी सिर्फ तिन हफ्तियां दी लग दी सी एक नरसी दूजा मादा मैं नरदाना जैक अथे मादादाना जिल रख लिया जैक तांचेती ही विमार होके मर गया जिल बच गई जिल अपना ना समय दी सी अथे मेरी अवाज नू पछान दी सी मैं जित्थे भी जान्दा ओह कुत्ते वांग मेरे पिछे पिछे तुर दी मेरे कमरे विच फर्ष्टे पई रेंदी अक्सर मेरे पैरांते सौंजांदी अते जागंदो बाद अपने पंजे मेरे गोड़यां ती राखके बिल्ली वांग अपना सिर मोड़या नाल मल दी इक दिन मैं चाननी रात विच जिल नू नाल लेके सैरते निकलिया असिंग दो में खुशी-खुशी सडकते तुरे जा रहे सा मैं ही बिल्कुल पो लगया सी कि उत्थे होटल विच ना छोन वाला है एवी संजोग ही सी कि मैं ते जिल उस समय होटल कोल पहुंचे जदों कोई महमान सवारी दी तलाश विच बाहर खड़ा सी उसने जदों देख्या कि एक शेर नी सडक दे विच कार उस वल तुरी आ रही है ताहो एन्ना कबर आ गया कि ब्यान तो बाहर है अते ओ सामने वाल वे तहाशा दोड़िया उसनों दोड़दा देख होर भी दो तिन बंदे पर जन लगे जिल ने समझया कि ओ कोई खेड है ओ भी उन्हारे पिछे पिछे दोड़न लगी हसदे हसदे मेरियां वक्षियां कठियां हो गया आखर में भी जिल दे पिछे दोड़िया अते बड़े मुश्केल नाल जिल नू फड़ सक्या पामे उसने किसे नू फटर नहीं किता पर फिर में जिल नू लेके चाननी रात विच कदे भी बाहर नी निकलिया इक दिन में कठा ते खाने दे सद्दे ते गया ओथों अपने कारनों चल लेया तां अद्धी रात हो चुकी सी अद्धा रस्ता तै कार चुका सा के अचानक बंदूग चलन दी अवास सुनाई दिती इस तरह जाप्या जिमे कोई व्यक्ती कवराहट विच सूं सूं का रहा है जरा अग्गे देख्या तां सिपाही खंबे दे चड़या बेहोशी दी खालत विच शूं शूं का रहा सी मैंनों देखके उसने कहा जिनाव जरा बचके रही एक शेर बिलकुल कोड खड़ा है अथे कोडे नू खा रहा है मैं एद्धर उदर निगा कुमाई तां पंजाक अदम दे फासले उत्ते एक शेर दिखाई दिता सच मुच हो एक कोडे नू खा रहा सी सिपाही दे रोले गोले दी उसनू कोई परवा नहीं सी मैं सिपाही नू अवाज दिती क्यो जित्थे है उत्थे ही ठेरे अते मैं एक अलाही एक दोस्त कोडों बंदूक लेंड चला गया जदो मैं बंदूक लेके वापस पहुंचया ता देख्या शेर बैठा बुलांते जीफे रहा सी अते सिपाही जोंदी त्यों खंबे नाल चिंबड़या हुया सी मैं तुरंत शेर ते बंदूक चलाई ओ जखमी ता हो गया पर मर्या नहीं सी ओ बड़े जोर दी गर्जया अते एक पासे बल तुर्पया पर मैं उसनू किते चड़न वाड़ा सी मैं खून दे निशान देखदा होया ओ दे पिछे तुर्पया अखीर मैं उसनू एक खाड़ी दे किनारे खड़ा देख्या एद की मेरी गोली सही था लगई शेर डिग प्या मैं खुश-खुश शेर कोल गया अते उसनू देखदे ही पचान लिया ओह मेरी शेर नी जिल सी सारे नू सत शिरी अकाल जी आया नू अज दी जेडी कहाणी है यह भादर सिंग गोसल जी द्वारा लिखी गई है ते कहाणी दा ना है चुठा गिदड मामा गिदड अपनी चुस्तियते चलाकी कारण जंगल दिया सब मादा जानवरां दा मू बोल दा प्राबन गया ओ सारियां उसदियां मिठियां मिठियां गल्ला दा शिकार हुचुकियां सन कई वार गिदड अना दे कारजा के वी अना नू तरा तरानियां गल्ला सुनोंदा रेंदा इस तरा पूरे जंगल विच गिदड दी पूरे चर्ट सी इना मादा जानवरां दे छोटे-छोटे बच्चे भी गिदड़ जंगली जानवरां दे बच्चे गिदड़ नाल चंगी तरांकोल मिल गई सन गिदड़ भी कई वार इना बच्चे नुँँ इकठा करके अपनी वड़्याई दिया चूठियां आते मिर्च मसाला लाके उनानूं होर स्वादलियां गल्ना बनाके सुनाँदा इस तरह जंगली जानवरां दे बच्चे हर वेले उस दियां उट पटांग गल्ना सुन ली उतावले रेंदे इक दिन गिद्डड ने जानवरां दे बच्चे नों दस्या कि हो जंगल दे बाहर पेंड विच आउदा जानदा रेंदा है पेंड दे सारे लोग उसनों बहुत प्यार कर दे हन अते उस दा बहुत सनमान कर दे हन उसने किया कि हो कई बार मनुख दे बच्चे नाल भी खेड़दा है गिद्ड़ हवा शक्के बोलदा ही गया कि पेंड़ विच कई दुकाना थे खान दा समान भी मिल जानदा है जे गर्मी लग दी है तां बिजली दियां मोटरा थे इना हावी लेंदा है गिद्ड़ दियां गला दियां चुसकियां लेंदा होया हाथी दा बच्चा बोलया गिद्ड़ मामा जदो मैं टेरे नाल पेंड़ गया ता मैं बंबीतों पानी नाल अपनी सुंड पर के चंगी तरा नहाँआँगा सारे बच्चे हस परी पेंड़ दे महाल तों डर दे हुए हिरंदे बच्चे ने पुछया मामा वो थे डरन दी कोई लोडता नी गिदड़ ने फिर शेखी मार दे हुए किहा डर कादा सारे दे मैंनो जान देने गिदड़ दी गाल सुनके सारे जंगली बच्चे ने इको अवाज विच किहा असे भी पेंड जावाँगे जरूर जावाँगे कुलाडियां तों गरम गरम गुड खावाँगे बंबी ते नावाँगे गिदड़ बोल्या हाँ हाँ मैं तो अनुसारे नू लेके जावाँगा पर तुसी अपनिया मामा नू दास देना कि तुसी अपने मामे नाल पिंड जा रही हूँ तांकि ओ कोई फिकर न करन तै दिन ते गिदड़ सारे बच्चे नू नाल लेके पिंड विच चला गया जो है पिंड़ दी फिरनी पार कीती पिंड़ दे अवारा कुत्ते उनना दे पिछे पैगे खत्रा देखके गिदड़ ने शोर मचाया ए पागल कुत्ते ने सारे मेरे नाल दोड़ो अते अपनी जान बचाओ सब गिदड़ दे पिछे पिछे तेज दोड़न लगगे अगे ललारियां देकार सन अते कपड़े रंगाली ओना ने वड़ियां वड़ियां रंगालीयां कुंडां बनान्या हुयां सन डर्दे मारे सारे बच्चे गिदड समीत रंगान या कुंडा विच जाड़ी गे सारे रंग विरंगे होके बाहर निकले तब पिंडदे कुते भी डर्गे दोड़ गे किसे ना किसे तरह गिदड उन्ना सारे नू लेके जंगल विच पहुंच गया पर कोई भी पच्छाने नहीं सी जा रहा मामा ने दुखी होके पुच्चया साड़े बच्चे कि थे ने गिदड ने बड़ी मुश्क ना जवाब दिता एही सारे ने इना दे मूतो के अपना अपना पशान लगो मामा ने उना दे मूतो के अपने बच्चयानू गला नाल लगाया बच्चे रोरो के दासर हे सान गिदड मामाची उठाए हुन सबने गिदड नू फटकार लगाई अति राज शेर को उस दी शिकायच भी कार दिती शेर ने अपनी अधालत विच हुकम सुनाया गिदड ने जानवरां दे बच्चयानू चूठे लारे लाके उना ने जान नू खत्रे विच पायाई इसलिए हो अपरादी है अते करडी सजादा हकदार है कुछ देर सोच के शेर फिर बोल लिया जंगले जंगली कुते गिदड पिछे उसनों मारन ली दोडनगे जो सविच हिम्मत है ता अपनी जान बचालबी इंज ही होया जंगली कुत्याने गिदड दिया छाला चुका देतिया पर किसे ना किसे तरह अपनी जान बचौन विच सफल हो गया होन उसने कान फड़ के कसम खा दी क्यों हो कदे चूठ नहीं बुर लेगा आते नाहीं किसे नाल तो खा करेगा बच्चेव इस तरह तोसी वी चूठे ते मोमो ठगनिया गल्ला करन वाले लोकां तों सदा साब दान रहना क्योंके जड़े लोक ने मूँते कुछ होर हुन देने पिठ पिठे कोश होर हुन देने जे कहानी वदिया लगी ता शेयर जरूर कार दियो जी तान वाद इस चैनल ते तो अड़ा सब्दा हार्दिक स्वागत सत शिरी अकाल जी आया नू आज जेड़े से नमी कहानी ता डेरूब्रू कर रहे हैं ओ कहानी कुलवीर सिंग सूरी जी द्वारा लिखी गई है ते कहानी दा ना है जाद्दू दे गोले सेट बनबारी लाल बड़ा वड़ा जीमिदार सी उस दी नाल लगदे तिन चार पिंड़ा विच बहुत ज्यादा जीमिद सी बहुती जीमिदों ठेकेते दे दिन्दा पर कुझ जीमिद उपर उस दे काम करनवाले काम में वाही कर दे सेट बनबारी लाल बहुत अमीर होन दे बावजुद दिल्दा चंगा आदमी सी वो अपने काम्यानों किसे किसम दी तंगी नहीं सी ओन देन्दा सेट विचिक बड़ी बड़ी कम जोरी सी वो बड़ा सुस्त अते आलसी सी वो सारा दिन लेट्या रेंदा वो खान पीनदा विशोकीन सी अपने बिश्तर उपर ही बैठा बैठा वो खानदा पीनदा रेंदा जहां सुत्ता रेंदा जवाननी दे दिन ता उस दे चंगे निकल गए जदों हो वडेरी उमर विच पैर रखन लगया तब अध़जमी करके उसनों कई तराने तकलीफां रहने शुरू हो गया पैला ता उसने परवाना किती पर जदों तकलीफां जोर फड़न लगया ता उसने अपने इलाके दे सब तो वडे वैद मिंज हकीम नू बुलाया वैद नू पता सी के हे बंदा खान पीनदा शकीन है पर इसने कदी हड़पन के दूरा नहीं किता वैद दे ख्याल विच उसनों दवाई दी नहीं सव अपना सरीर हे लाण याने कसर्त करन दी जरूरत सी वैद ने सेट बनवारी लाल दा चंगीतरा मौयना किता अते अगले दिन एक जादू दी दवाई देन दा वादा किता अगले दिन वैद सेट को लाया वैद ने दो डंबल चुक्के होई सन वैद ने किहा सेट सहब एह दो जादू दे गोल गोल गोले हन एह तो हनों बिलकुल तंदरुस्त कर देनेंगे तुसी एना दोहा गोले नो उपर थले अगे पिछे उनी देर करी जाना है जिनी देर तो हनों चंगी तरा पसीना ना आ जावे पसीना और तो बाद ही एना जादू दे गोले ने असर करना है सेठ ने वैद जीदे कहन मुताबिक उनना डंबलानों उपर थले अगे पिछे करना शुरू कर दिता पहले कुछ दिन ता सेठ हुरी बड़े अखे हुए उनना नो साच अड़ गया अते बहुत ज़्यादा थकावट हो गई पर कुछ दिन बाद ही उनना नो लगया के जादू दे गोले ने असर करना शुरू कर दिता है उनना ने महसूस किता के स्रीर विच फुर्ती आ रही है पुख ज़्यादा लग रही है कुछ दिन होर लंग गय ता सेठ होरी बिल्कुल तंद्रुस्त महसूस कर लंग पे ओ वैद जी दे जादू दे गोले न तो बड़ा परवावित होई उनना ने वैद नू बलाके इनाम दिता अते गोले अंदर हस पुख या के की रा आजयना गोले अंदर वैद जी ने कहा सेठ जी ए जादू दे गोले हन तुसी इना दी वर्तों जी में तो आनों पहला अंदस्यर है जी हार रोज करी चलोंगे तान तो आडे नेडे कोई भी बिमारी नहीं आएगी जिस दिन तुसी इना जादू दे गोलयानों उपर थले अगे पिछे कारना छाड़ दिता उसे दिन तुसी बिमार पहे जाओंगे सेश बनवारी लाल अज अपने पिंड़ विचे सब तो लम्मी उमर दे तंदुस्त बजुर्ग हन ओ आज जी भी जादू दे गोलयानों उसे तरह वर्तों कर दे हन जिस तरह वैद जी ने उनना बहुत साल पहला दसी सी होण इस कहाणी तो सान नों इस सिख्या मिल दिया कि जेकर सी तंदुस्त रहना है ता साड़े सारे अंदे लोज जीड़ी कसरत है ते सेर करनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जेकर सी वदिया खुराक ले रहे हैं ता उस खुराक नों हजम करन दे ली ज़ता सी कोई जड़ा फिजिकल वर्क है सिरीर के तोर ते कोई काम कर दे हुई है जे साड़े कोल उस्तरा न कोई काम नहीं है करने ली ता जड़ी कसरत है ते सेर है उस अनों करनी बहुत ज़रूरी है एही जड़ी लंबी उमर्दा ते जड़ी साड़ी तंद्रुस्तिय होदा इक राज तानवाद जी